हेलो एब्रीवन वेल्कम पैक टू माई चैनल सारा आट इंड डिजाइन आज की वीडियो को टॉपिक है प्याटिफुल सा निक डिजाइन तो उसके लिए मैंने ये निक की आल्रेडी जो शेप है वो कट करके रखी हुई है और इसके अंदर का जो फाब्रिक निकलता है जो ह हमारा पेस्टिंग निकलता है अंदर वाला वो हमें डिजाइन के लिए यूज करना है जो इसका सेंटर पॉइंट है वहां तक पहले हमें इसको माग करना है और सेंटर पॉइंट से हमें इस तरीके से डिजाइन को एक्स्टेंड करना है और उसके बाद जो इसका गैप रखा है और उसके बाद इसको थोड़ा-थोड़ा सा एक-एक पॉइंट कम करते हुए इस तरीके से हमें से कम कर लेना है और ये कुछ इस तरीके का रेडी होगा और इसमें एक चीज और ध्यान देने वाली है कि हमें इसको पेस्टिंग वली साइड also fits the same वाली साइड जो वो नीचे थी बट जो डिजाइन बनेगा अगर आप इस साइड को बना रहे हो तो इसकी पेस्टिंग वाली साइड जो है वो उपर रहेगी और अगर दूसी तरफ से आपको बनाना है तब जो इसकी पेस्टिंग वाली साइड है वो नीचे रहेगी इस कि इस तरीके से हमें इसको कर लएना है कट नब यह हमारा डिय्जजाइन भी कट हो गया है और हमारा नेक है जो वो भी कट हो गया है किक अब आपने की आपने पेस्ट क्यूंकि मेरा जो नेक बनेगा वह बनेगा सेम ऐस्थाइब치 मेन वह और जो उपर के design बनेगा वो bottom के contrast fabric में बनेगा तो उसके हिसाब से हमें इसे adjust करके रखना होता है तो पहले हम इसे करेंगे अपने fabric के उपर paste और फिर उसके बाद इसे हम design को बनाएंगे तो इसका look जो है कुछ इस तरीके से आता है अगर आपको same इसी तरीके से रखना है तो पेस्टिंग अला हिस्सा आप उपर की तरफ रखोगे और अगर आपको दूसरी तरफ रखना है तब आप पेस्टिंग अला हिस्सा जो है वो नीचे की तरफ रखोगे डिजाइन बनाने के लिए मैंने इस तरह के ये ट्रेंगर लेस्ट यूज़ करनी है ये निक अल्रेडी पेस्ट कर लिया है इसको भी मैंने पेस्ट कर लिया है और इसको पेस्ट करने के बाद मैं इसको गम से जो है अगर आपके पास fabric glue है तो आप उससे paste कर लीजिए तो मैंने इसे किसी भी जो fabricol की glue stick आती है मैंने इसको उसके साथ paste कर लिया है यह थोड़ा easy हो जाता है क्योंकि unnecessary I think कि बहुत सारी सिलहियां लगाने के बाद फिर उसको खोलो तो उसमें जादा time लगता है comparative तूकि अगर हम इस तरीके से करें तो यह जादा comfortable है अब हमें अपने नॉर्मल तरीके से जैसे हम अपने नेक को stitch करते हैं वैसे हमें अपने नेक को stitch कर लेना है सेंटर की कच्छी से लाई लगा देंगे और हम अपने नेक को एक पर बिठा लेंगे सेंटर में proper अपर और उसके बाद हम अपना नेक जो है वो स्टिच करना शुरू करेंगे और नॉर्मल जिस तरीके से हम अपने नेक को stitch करेंगे इसकी साइड पर सिलाई लगाएंगे और सिलाईया हमें जो भी आपका कैन्वस है उसके उपर कभी नहीं लगानी होती उसके साथ साथ में हमेशा सिलाईय लगानी होती है क्योंकि अगर आप उपर लगाते हो तो वह बहुता मोटा हो जाता है वहां पर फोल्ड करने में जाता प्राप्लम आती है तो सिलाईय लगाने के बाद अंदरके फाबड को कड कर दिया है और जितना बिसका फॉल्ड एड वला करविश वला आयरिया वहां पर च्छोटे छोटे कट लगालें है और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके कच्ची वाली सिलाईय के उपर दे देनी है ताकि यह नामारा आप बिगनर नहीं हो तब आप इसको आइन करके भी अच्छे से सेट कर सकते हो कि यहां पर इसको अच्छे से फोल्ड करना है ताकि नीचे वाला जो है फैब्रिक वो पर दिखाई ना दे इसको ऐसे दीरे दीरे हमें कच्छे से लगा देनी है क्योंकि बाद में यह तुरुपाई होगा और जब यह हम होता है तब यह दिकत नहीं करता है और बहुत अच्छे फनिशिंग में आता है अब इसके उपर हमें अपने डिजाइन को प्लेस करना है बट उसको प्लेस करने से पहले इसकी साइड के उपर मैं यहां पे ट्रैंगल वली छोटी लैस यूज कर रही हूं क्योंकि यह फोल्ड करने में भी बहुत इजी रहती है आप यहां पे कुछ भी अगर यूज यहां पर तो पाइपन लगाना भी बहुत एजी और पॉफेक्ट ऑप्शन है और इसको रखते हुए अच्छे से हमें इसे फोल्ड कर लेना है यहां पर और कॉर्णर पर लगाते लगाते जब हम इसे सलाई लगाएंगे तब यह अपने आप ही अपना शेप ले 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 दी है और जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कीजेगा अपने फैमिली मेंबर्स फ्रेंड्स जिनको स्ट और साथ की साथ ही कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको यह वीडियो जो है वह कैसी लगी और अगर आपके कोई क्वैरीज है तब आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं आप मुझे मेरे इंस्ट्राग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं तो यह कुछ इस तरी की पाइपिन के साथ लगाते हो तब आपको यहां पर कॉंट्रास कलर की पाइपिन जो है वह यूज करनी है तो यह कुछ इस तरीके का रेडी हो जाएगा अब यह हमारा जो रेडी हुआ है यहां पे हम दूसी साइड पे अपने नेक को पेस्ट कर देंगे जो हमारा डिजाइन है उसको यह देखिए यह कुछ ऐसा आएगा क्योंकि उपर से मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ था तो उसी ही साब से यह आएगा अब हम इसे प्रॉपर तरीके से सेट करते हुए इसको सिलाई लगा के फिक्स करना है यह देखिए सेंटर से हमारा सेंटर मैच हो गया है और जितना हमने एक्स्ट्रा बाहर की तरफ रखा था उत्ता ही एक्स्ट्रा यह आ जाएगा अगर आप बिगनर हो तो बार-बार कह रही हूं बिगनर हो तो यहां पे आप पेंस लगा के इसको सेट कर सकते हो यह फिर यहां पे भी आप कच्छी सिलाई वगारा लगा के इसको यूज कर सकते हो इसको प्रॉपर तरीके से आपको एक बर सेट करते हुए देखना है और फिर उसके बाद इसके उपर से लगानी है बन्ने में ये नेक डिजाइन बहुत सिंपल और बहुत आसान है और बनने के बाद इसका जो लुक आता है वो बहुत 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 ही प्यारा आता है और इसको बनाने में कोई जादा टाइम नहीं लगता है बहुत ही एजीली ये बन जाता है और इस नेक की जो दूसरी साइड है वहाँ पर भी हमें कुछ डिजाइन बनाना है आप चाहो तो इसको as a twist छोड़ सकते हो या फिर buttons वगएरा उपर लगा सकते हो इसके ये देखे ये कुछ ऐसा हो गया है ready होने के बाद आप यहाँ पे side पे कुछ buttons वगएरा multi beads कुछ भी आप लगा सकते हो यहाँ पर और मैं यहाँ पे side पे portly button लगाऊंगी थोड़े थोड़े gap के बाद आप इसके ऊपर बटन लगा सकते हो या loops लगा सकते हो कोई भी triangle वगएरा something कुछ extra अगर आप use करना चाहते हो आप ऐसे भी छोड़ना चाहते हो तो आप छोड़ सकते हो तो यह देखे मैंने यहाँ पे portly button जो है प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कीजेगा थैंक यू सो मच फो वाचिंग मैं वीडियो